सभी को नमस्ते, मैं श्रीधर मुंडा, मैं पुनः आपके बीच नए वीडियो लेकर आपके बीच आया हूं। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरे चैनल में अगर आए हो, अगर पहली बार अगर देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो हलचली हैं और जो अभी हमारा जो हमारे झारखंड में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, पहला चरण हो चुका है जो आज ही हुआ है, आज तेरह नवंबर 2024 है और आगामी जो होने वाला है 20 नवंबर 2024 को। तो मैं आपके सामने किसका सत्ता रहेगा और कौन सरकार बनाने वाले हैं उस पर हम विचार कर रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। अगर मेरा वीडियो को पहली बार अगर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें ताकि मेरा अप टू डेट आपको मिलता रहे। तो, तो आप इस वीडियो के अंत तक जुड़े रहें। जो आपको हम बताना चाह रहे हैं झारखंड विधानसभा 2024 जो लिखे हुए हैं, आप इस चित्र के माध्यम से आप समझ ही गए होंगे कि हमारे झारखंड में किसका सत्ता मिलने वाला है और क्या होने वाला है। इस पर हम आपके बीच विस्तार पूर्वक रखने वाले हैं, इसलिए आपको वीडियो को अंत तक देखना होगा, तभी आप समझ पाएंगे। तो जैसे मैं आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो आपको जो हम बता रहे हैं झारखंड विधानसभा 2024 जो पहला चरण आज हो चुका है और आगामी होने वाला है, उस पर किसका सरकार बनेगा उस पर हम विशेष चर्चा कर रहे हैं, इसलिए जुड़े रहें तब समझिएगा। तो हम पहले नंबर पे हम आपको बताना चाह रहे हैं क्या है, BJP, AJSU और छोटे मोटे एक दो और पार्टियां हैं मिल करके इस चुनाव को लड़ रहे हैं। एनडीए का जो है इंडिया गठबंधन है, जो BJP का चुनाव चिन्ह है दिखाई दे रहा है आपको, कमल फूल है खिलता हुआ और AJSU का है केला छाप। तो आपको जानना है यहाँ भी देख रहे हैं केंद्र सरकार, यानी अभी BJP का सरकार है। हमारा भारत में BJP का जो है सांसद हमारे जो है एक हैं, आजसू से भी सांसद हैं, माननीय श्री चंद्र प्रकाश चौधरी जी हैं, और BJP के प्रधानमंत्री हमारे माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं। और आप देख रहे हैं दूसरे नंबर पे JMM, झारखंड मुक्ति मोर्चा, जिसका अभी सरकार चल ही रहा है, और ये हेमंत सोरेन हैं। कांग्रेस यानी राहुल गांधी, जो चुनाव चिन्ह जो है JMM का तीर धनुष है और कांग्रेस का क्या है, हाथ छाप है। तो ये मिल करके लड़ रहे हैं और छोटे मोटे पार्टियां हैं, ये जो है मिल करके चुनाव को जीतने के कगार पे लगे हुए हैं। और तीसरे नंबर पे है JLKM, झारखंड लोकतांत्रिक क्रांति मोर्चा, जिसका चुनाव चिन्ह है कैंची छाप। तो आप देख रहे हैं, ये चित्र के माध्यम से आपको समझा रहे हैं, यही वो चेहरा है और इसी चेहरे के मतलब ये सिंबल है, चिन्ह है, और इसी से हमारा झारखंड विधानसभा में जो चुनाव होंगे और
जब 23 नवंबर को इसका परिणाम आएगा, जब 23
परिणाम आएगा तो इसमें कौन मुख्यमंत्री बनेगा और किसका सरकार रहेगा, आप जुड़े रहें, हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, अभी वर्तमान पे जो है केंद्र को अगर देखा जाए तो हमारा जो है BJP सरकार बहुत ही अच्छे तरीके से शासन कर रही है और जो भी हमारा जो है, हमारे इंडिया का जो है लेवल जो नीचे स्तर था वो ऊपर की ओर अग्रसर बढ़ता चला जा रहा है। तो इस पर ये दोनों मिलकर के इसका भी विधायक चुने जाएंगे, इससे भी विधायक चुने जाएंगे और इसका सीट कितना मिलेगा और आजसू का सीट कितना मिलेगा, दोनों मिल करके इक्यासी विधानसभा में इकतालीस लाने पड़ते हैं। टोटल इक्यासी का चुनाव होगा, उसमें इकतालीस जिसका आएगा वो बहुमत बनाएगा। तो अब ये बात करते हैं जेएमएम, अभी हेमंत सोरेन सरकार है, यानी सरकार है, और इसको अगर देखा जाए तो ये हमारे नज़र पे ये अच्छा इसका शासनकाल रहा और ये भी आंसू जो है हमारे झारखंड को जो है बहुत ही आगे तेज़ी गति से जो विकास की कार्यों को तेज़ी गति से बढ़ाता है वो आंसू है, जो विकास पुरुष कहा जाता है माननीय श्री चंद्र प्रकाश चौधरी को। लेकिन इसमें देख रहे हैं ये भी केंद्र में है, राहुल गांधी कांग्रेस केंद्र में है, जिसका पहचान पत्र आप देख पा रहे हैं, हाथ छाप है। और इसको देखिएगा ये विफल है। जब से आज़ादी हुआ है, हमारा भारत जब आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस को, तब से इसका बहुत दिनों तक सरकार रहा, लेकिन जो गरीबी स्थिति को है वो परिवर्तन नहीं हो पाता है। तो इसको लोग, बहुत लोग जो है नहीं चाहेंगे हमको लगता है। और ये तो बहुत ही घटिया है, कहने का मतलब आप ध्यान सुनिएगा। इसलिए C G L J S S C यानी सी जी एल और J S S C, J P S C और पी जी टी सारे चीज़ को बेच दिया है। जो बहाली लिया गया बेच दिया गया, 25 से 30 लाख रुपए बेच दिया गया। तो ये जेएमएम को चाहेंगे? नहीं चाहेंगे हमको लगता है। कौन लोग चाहते हैं? जो ग्रामीण सुदूर में हैं, जो ग्रामीण में रहते हैं, वो अधिकतर मजदूरी करते हैं, अधिकतर खेती बाड़ी करते हैं और पॉपुलेशन गाँवों में ही होता है और उससे जो है उसको सही चीज़ को उसको जानकारी नहीं मिल पाता है। इसके वजह से जेएमएम को वोट मिलता है। ध्यान सुनिएगा। और ये कांग्रेस जो है एक सिंबल है, हाँ अच्छा, लेकिन इसका भी जो शासन जो है रहा, लेकिन सही तरीके से ये सरकार नहीं चला पा रही थी। तब परिवर्तन हुआ, तब हमारे केंद्र में कमल खिला।
ध्यान दीजिएगा, मैं सटीक बात बोल रहा हूँ, अगर गलत मैं बोल रहा हूँ तो आप कमेंट जरूर कीजिए। तो ये विफल रहा, तो इन्हें बहुत सारे वैकेंसी आ रहे हैं, तो इसको ये कैंसिल क्यों नहीं कर पा रहा है, रीज़न क्या है? तो ये कांग्रेस है जो इसको देना नहीं चाहेंगे। वोट मिल रहा है, कहीं कहीं इसका विधायक जीतेंगे, हंड्रेड परसेंट जीतेंगे, लेकिन सरकार बनेगा कि नहीं बनेगा अंतिम में हम बताएंगे। अब रही ये थर्ड नंबर पे JLKM, Jharkhand Loktantrik Kranti Morcha. इसका चुनाव चिन्ह है कैंची छाप, जो इसका चेहरा है जयराम महतो है। अब जयराम महतो जी हैं तो क्या ये सरकार बना पाएगा? क्योंकि नया है। अब इसको हम विश्लेषण कर रहे हैं, समझने का प्रयास कीजिए। अब तो देख रहे हैं कि क्योंकि इसलिए आप इतना इसका पब्लिसिटी बढ़ गया है, ध्यान सुनिएगा, इसलिए पब्लिसिटी बढ़ गया है कि इसका नाम इसलिए हाईलाइटेड है क्योंकि जो जयराम महतो एक यूट्यूबर है और इसके जितने भी सर्किल में हैं, ध्यान दीजिएगा, जितने भी सर्किल में हैं अधिकतर यूट्यूब चलाते हैं। जिसके इसके जितने भी कार्यकर्ता हैं यूट्यूब में हैं, कोई फेसबुक में है, कोई इंस्टाग्राम चलाते हैं अधिकतर। इसलिए इसको जो मीडिया में, जो सोशल मीडिया के क्या करता है, नवयुवक लोग ही हैं। जो आपको हम बता देना चाहते हैं, ध्यान दीजिएगा, यानी आपको नवयुवक कहने का मतलब जो है ये बारह वर्ष से लेकर के पच्चीस वर्ष के आयु वर्ग के बच्चे जो अधिकतर मोबाइल चलाते हैं, तो यही लोग का संख्या ज़्यादा है। तो इसलिए जो है अधिकतर वीडियो को देखते रहते हैं और इसीलिए कहते हैं कि इस बार जयराम महतो। अगर देखिएगा कि बुजुर्ग लोग ज़्यादा बोलते भी नहीं हैं और संख्या देखा जाए तो क्या हो, लगभग जो है आप ध्यान दीजिएगा, इसलिए इसका नाम लेते लेते रहते हैं, बच्चे लेते रहते हैं, क्योंकि ये यूट्यूबर है और इसके जितने भी देखिएगा सोशल मीडिया में देखिएगा बहुत सारे यूट्यूबर ही हैं, इसलिए इसका जो आप लोग हर सोशल मीडिया में आपको देखने को मिलता है कि जयराम महतो जीत रहा है। तो ऐसा नहीं होता है।
क्योंकि क्षेत्र होता है बहुत बड़ा और हर प्रकार के लोग उसमें लोग होते हैं। तो इसलिए जो है इसमें इक्यासी जो सीटें हैं, पूरे इक्यासियों में ये अपना विधायक के लिए उतार चुकी हैं। तो क्या इतना मिल पाएगा आपको लगता है? अगर लगता है तो कमेंट ज़रूर करें। तो हम ये बताना चाहेंगे कि एक सीट इसको मिल सकता है, लेकिन हमको इस विश्लेषण में आपको क्या समझ में आ रहा है, हम समझाने का प्रयास किए हैं। तो इस तरह से आपको समझना है। तो इस वीडियो को कैसा लगा, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा। तब तक मैं आपसे पुनः विदा लेता हूँ। सभी को नमस्ते, झारखंडी जोहार। हम हेक्चोन श्रीधर मुंडा, मेरा घर है चेटर और मैं रामगढ़ का शहर से पाँच किलोमीटर दूर पर रहता हूँ। सभी को बेस्ट ऑफ लक, आपका दिन शुभ हो और ऐसे नेता को चुनाएं जो आपको सहयोग करे और विकास की नगरी पर ले चले। सभी को धन्यवाद।